Hello, Deepak Kelkar this side. Hypnotism की टेस्ट कौन सी कौन सी है उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। कौन से लोग डीप ट्रांस में, मतलब डीप हिप्नोटिक स्टेज में जाते हैं या जा सकते हैं, उनकी क्या परीक्षा है या उनकी कौन सी परीक्षा ली जाती है, वो कौन सी परीक्षा है, उसके बारे में मैं अभी आपको जानकारी देने वाला हूं। चार प्रकार की टेस्ट है, चार अलग अलग टेस्ट हम देते हैं। एक है आईलिड कैटालेप्सी टेस्ट, मतलब आंखें चिपकने की परीक्षा। एक है hand clasp test, मतलब हाथ चिपकने की परीक्षा। एक है hand levitation test, मतलब हाथ ऐसा ऊपर ऊपर हवा में जाने की परीक्षा। और चौथी है body sway test, मतलब जब हम खड़े रहे तो बदन पीछे पीछे मुड़ने की या अपना बैलेंस जाने की परीक्षा। तो होता क्या है कि ये जब हम टेस्ट देते हैं तो मालूम पड़ता है कि कौन सा व्यक्ति डीप hypnotic trance में, मतलब गहरी सम्मोहन अवस्था में जा सकता है। तो पहली जो टेस्ट है उसमें हम व्यक्ति को बोलते हैं कि आंखें बंद करो, और आंखें बंद करके पूरा बदन रिलैक्स करके उसको बिठाते हैं। और उसको बिठाने के बाद में उसको सूचना देते हैं कि आपकी आंखें भारी भारी हो रही है, आंखों की पलकें भारी भारी हो रही है, आंखें भारी भारी हो रही है, पलकें भारी भारी हो रही है, आंखें चिपक रही है, आंखें चिपक रही है, आंखें चिपक रही है। ऐसा बोलते बोलते होता क्या है कि उसको वो सूचना वो जो है वो अंतर्मन तक चले जाती है, अजागृत मन तक जाती है वो सूचना, और मतलब सबकॉन्शियस माइंड तक जाती है। और धीरे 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 उसको ऐसा लगने लगता है कि अपनी आंखें चिपक गई। फिर मैं ऐसा बोलता हूं कि 1, 2 और 3, और 3 बोलते ही आपकी आंखें चिपक गई, अभी खुलेंगी नहीं। ऐसा बोलने के बाद में उसकी आंखें चिपक जाती है। वो जितनी ज्यादा कोशिश करता है आंखें खोलने की, उतनी ज्यादा वो चिपक जाती है। मतलब जितना ज्यादा विरोध करेगा या जितना ज्यादा कोशिश करेगा खोलने की, उतनी ज्यादा और चिपक चिपक जाएंगी। तो इसका मतलब ये व्यक्ति डीप सम्मोहन अवस्था में, गहरी सम्मोहन अवस्था में जा सकता है। फिर इसको हम बोलते हैं कि अभी मैं 3 2 1 बोलूंगा, और ऐसा बोलते ही आपकी आंखें या पलकें निकल जाएंगी, आंखें खुल जाएंगी। 3 2 और 1 ऐसा बोलते ही खुल जाती है। तो ये हो गया एक, मतलब एक परीक्षा हो गई, एक टेस्ट हो गई है। दूसरी टेस्ट जो हम देते हैं उसको, वो है hand clasp test, मतलब ऐसा हाथ चिपक जाते हैं। तो हम उसको बोलते हैं कि हाथ ऐसा उल्टा नमस्कार करो। उल्टा नमस्कार किया, फिर उंगलियां एक दूसरे में ऐसे फिक्स करो, उंगलियां एक दूसरे में ऐसे फिक्स कर लिया, फिर अंगूठे ऐसे रखो, तो अंगूठे सामने रखे ऐसे, पूरा बदन ढीला करो और अंगूठे के तरफ दायां या बायां अंगूठे के तरफ एक सिरे का देखते रहो, अंगूठे की तरफ देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो। और ऐसा बोलते बोलते हम बोलते कि अभी आपकी उंगलियां चिपक जाएंगी, आपके हाथ चिपक जाएंगे, उंगलियां चिपक जाएंगी। ऐसा सूचना बार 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 देते रहते हैं। और इस सूचना बार बार दिया कि उसको बोलते कि अभी 1 2 और 3, और फिर 1 2 और 3 ऐसा बोलते हैं, हाथ चिपक जाते हैं, हाथ खुलते नहीं है, उंगलियां चिपक जाती है। और जितनी ज्यादा कोशिश करता है वो, वैसे उसकी उंगलियां चिपक जाती है, हाथ चिपक जाते हैं और खोल नहीं सकता। फिर हम उसको 3 2 और 1 ऐसा बोलते हैं। 3 2 और 1 ऐसा उल्टी गिनती करने के बाद में आपकी उंगलियां निकल जाएंगी, हाथ अलग अलग हो जाएंगे। ऐसा बोलते हैं 3 2 1 और उसके हाथ निकल जाते हैं। तो जिसके हाथ ऐसे चिपक गए वो गहरी सम्मोहन अवस्था में जा सकता है। तो वो स्टेज शो के लिए वो व्यक्ति काम में आ सकता है कि स्टेज शो के लिए बराबर वो अच्छा कैंडिडेट है। फिर तीसरी जो परीक्षा है वो है hand levitation test. मतलब ऐसा हाथ ऐसा रखना है नीचे, हाथ रिलैक्स करने का है, और हाथ रिलैक्स करने के बाद में उसको सूचना देना है कि आपका हाथ ऊपर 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 उठ रहा है, हाथ हल्का हल्का हो रहा है, आंखें बंद है उसकी, हाथ ऊपर उठ रहा है, हाथ हल्का है, हाथ ऊपर जा रहा है, हाथ ऊपर जा रहा है, हाथ ऊपर जा रहा है। ऐसा करते करते सूचना दे रहे उसको, तो उसका हाथ ऊपर जाएगा, हवा में जाएगा। 1 2 3 बोलते उसका हाथ पूरा हवा में चले जाएगा। फिर हम उसको बोलते कि अभी मैं 3 2 1 उल्टी गिनती करूंगा, जैसे उल्टी गिनती हो जाएंगी वैसी आपका हाथ नीचे वैसा भारी हो जाएगा और नॉर्मल हो जाएगा, हाथ नीचे आ जाएगा। 3 2 और 1 ऐसा बोलने के बाद में हाथ नीचे आ जाता है। तो ये हाथ ऊपर उठने की परीक्षा है, hand levitation test. इसमें वो व्यक्ति डीप सम्मोहन अवस्था में जाता कि नहीं जाता ये मालूम पड़ता है। फिर चौथी टेस्ट है वो है body sway test. Body sway मतलब बदन आगे पीछे होने की परीक्षा। तो उसमें हम उसको दोनों पैरों के पंजे चिपक के खड़ा खड़ा रहने के लिए बोलते हैं, आंखें बंद, और मैं पीछे खड़े रहता हूं, उसको बोलता हूं मैं पीछे खड़ा हूं, डरो मत, आप गिरेंगे नहीं। और उसको बोलते हैं कि अभी आंखें बंद है अपनी, अभी आपका बदन जो है वो एकदम हल्का होते जा रहा है, पूरी बॉडी हल्की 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 होते जा रही है, और अभी आप आगे पीछे झूमना चालू करेंगे, आगे पीछे आप झूमना चालू करेंगे, आपका बैलेंस पीछे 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 जा रहा है, आपका बैलेंस पीछे जा रहा है, आप पीछे गिर रहे हो, पीछे गिर रहे हो। ऐसा बोलते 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 वो जो सूचना है वो सूचना सबकॉन्शियस माइंड में चले जाती है और एक्चुअली उसको पीछे गिरने लगता है, उसको पकड़ लेते हैं, गिरने देते नहीं।
तो जिसका बैलेंस ऐसा पीछे चले गया, इसका मतलब वो डीप ट्रांस में जा सकता है। तो फिर उसको बोलते कि अभी नॉर्मल मैं आपको करता हूँ, 3 2 1 उल्टी गिनती करके उसको नॉर्मल करते हैं और उसकी आंखें खुलवाते हैं। तो ऐसी ये 4 टेस्ट है। पहली है आईलिड कैटालेप्सी टेस्ट, आंखें चिपकने की परीक्षा। दूसरी जो है वह hand clasp test, मतलब हाथ चिपकने की परीक्षा। तीसरी है hand levitation test, हाथ ऊपर उठने की परीक्षा। और चौथी जो है वह है body sway test, मतलब आगे पीछे बदन होने की परीक्षा। तो ये परीक्षा में पास होने वाले व्यक्ति डीप ट्रांस में जा सकते हैं। जैसा मैंने पहले बताया कि 25% लोग जो है वो पहले ही प्रयोग में डीप ट्रांस में जा सकते हैं। 25-35% लोग जो है वो मीडियम ट्रांस में, मतलब मध्यम अवस्था में सम्मोहन की जाते हैं। मध्यम अवस्था सम्मोहन की उनको होती है पहले ही प्रयोग में। और 35% लोग जो है उनको हल्की हल्की सम्मोहन अवस्था पहली प्रयोग में होती है। मतलब 35% लाइट ट्रांस या लाइट हिप्नोटिज्म, फिर दूसरा 35% मीडियम ट्रांस या मध्यम हिप्नोटिज्म, तीसरा जो है वह है 25% मतलब डीप ट्रांस या डीप हिप्नोटिज्म। 95% हो गए, 95% हो गए। अभी बचे हुए 5 जो है वो है कुछ लोग ऐसे कि जो चैलेंज करते हैं, वो होते नहीं है सम्मोहित। फिर कुछ लोग बहुत ही विश्लेषण करने वाले होते हैं कि ऐसा क्यों बोला, वैसा क्यों बोला, ऐसा बोलने का अर्थ क्या है, मतलब ज्यादा झिलपे झाड़नापन जैसा बोलते हैं वैसा बहुत एनालिसिस करने वाले, विश्लेषण करने वाले, तो वो सम्मोहित होते नहीं है। फिर मंद बुद्धि के लोग जो है वो सम्मोहित होते नहीं, क्योंकि उनको मैं क्या बोलता हूँ वो समझता ही नहीं है। तो जिनको ये समझता नहीं है बातचीत, बोली भाषा, उतना उनका आईक्यू नहीं है, उनकी मतलब इतनी बुद्धिमत्ता नहीं है, वो समझते नहीं है और वो सम्मोहित होते नहीं है। और जो लोग इच्छा ही नहीं है जिनकी होने की, है ना, वो लोग सम्मोहित होते नहीं है। तो हमको सम्मोहन का प्रयोग करने के लिए एक तो इच्छा होने की जरूरत है, किसी की इच्छा के खिलाफ सम्मोहित नहीं किया जा सकता है। और इच्छा होने के बाद में हो सकता है कि पहली बार उसको ना हो, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, जब अपन 10-12 सीटिंग हम कर सकते हैं या करते हैं जब, तो फिर 10-12 सीटिंग में उसको अच्छा फायदा होना शुरू होता है। क्योंकि जब 10-12 सीटिंग, मतलब एक एक सीटिंग 8-8, 10-10 मिनट का, तो वो सीटिंग में कॉन्शियस माइंड उसका बाजू हो जाना और सबकॉन्शियस माइंड से डायरेक्ट संपर्क करना ये संभव है। तो ये होने से काफी फायदे हो सकते हैं। तो इसलिए हर व्यक्ति ने प्रैक्टिस करके डीप ट्रांस, मतलब गहरी सम्मोहन अवस्था में जाने की कोशिश करना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए, जाना चाहिए। और वो यदि प्रैक्टिस से हो गया डीप ट्रांस, खुद को खुद ने सम्मोहित करना और खुद ने डीप ट्रांस में जाना, तो बहुत सारे फायदे हिप्नोटिज्म के वो खुद को मिल सकते हैं और एक अच्छा जीवन, शक्तिशाली जीवन खुद मतलब ऐसा आनंद का जीवन वो जी सकता है। सो और हिप्नोटिज्म के बारे में मैं आगे आने वाले वीडियोस में माहिती दूंगा, जानकारी दूंगा। आप हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करते रहो ताकि जो वीडियो है आपको वो इन्फॉर्मेशन मिलती जाएंगी। हमारा जो पेज है फेसबुक का उसको लाइक करो और जो अपनी वेबसाइट है उसको भी लाइक करो। Thank you very much, thanks.